जैसा देश वैसा भेष, देखते रहिए Aap Ka Sandesh हवा सिंह चहल के साथ।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, आजकल राजनीति बड़ी तेजी से घूम रही है। एक तरफ जहां सरकार के नुमाइंदे और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जी ट्वेंटी के सफल सम्मेलन को लेकर उत्साहित हैं और पूरी पीठ थपथपा रहे हैं और आज प्रधानमंत्री का वो स्वागत भी कर रहे हैं, तो बहुत ही काफ़ी उत्साह का माहौल बीजेपी में बना हुआ है। लेकिन एक तरफ जहां पूरे देश की अगर बात की जाए तो जिन चुनावों के अंदर जो चार पांच राज्यों में अभी नज़दीक हैं चुनाव विधानसभा के, वहां पर जो खबरें आ रही हैं वो माफिक नहीं है बीजेपी के, क्योंकि वहीं से यही आवाज़ आ रही है, या तो कड़ी टक्कर है या फिर कहीं ना कहीं बीजेपी लूज कर रही है। तो अभी देखना है, ये तो भविष्य की बात है कि अभी क्या-क्या कुछ और गुल खिलने हैं। लेकिन अब जो अचानक से लोकसभा का जो सेशन प्रधानमंत्री जी ने बुलाया है, अब इंडिया बनाम भारत, ये तो काफ़ी चर्चा का विषय बना ही हुआ है, इस पर तो होगा ही होगा। अब नया शगुफा, अब ये जो सनातन का अभी चला है, ये धार्मिक मामले इसमें राजनीति में जम कर चलेंगे अब, क्योंकि अब जो भी नई नई बातें आ रही है निकल कर, कुछ न कुछ उनके अंदर खास बातें बीच में आ रही हैं। तो अब ज़्यादातर इस बात की लोगों में शंका है कि पता नहीं क्या अचानक ये लोकसभा का जो सेशन बुलाया, क्योंकि कुछ दिन पहले तो सेशन था और विशेष सत्र जो बुलाना है वो या तो इमरजेंसी में बुलाया जाता है या कोई खास घोषणा होती है उसमें बुलाया जाता है। लेकिन अब इसका विशेष सत्र बुलाने का मामला है, ये लोगों के समझ में नहीं आ रहा है। तो अभी कयास जरूर लगाए जा रहे हैं और ये बातें कोई सर्टिफाइड नहीं है, वैसे हम पत्रकार भी अंदाज़ा ही लगा रहे हैं। तो मेरा मानना है कि जो ये स्पेशल जो ये सत्र बुलाया है, इसमें सुनने में आता है कि जो रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट थी उसको अभी विस्तार दिया जाना बताया गया है कुछ जानकार सूत्रों के मुताबिक। तो उसमें यह है कि जैसे ओबीसी को और पिछड़ों को ये जो आरक्षण दिया गया है, इस आरक्षण को पूरे तौर पर और आगे तक बढ़ाने के लिए इसमें अति पिछड़े और बहुत ज़्यादा जो पिछड़ चुके हैं या कुछ जातियों को हो सकता है ओबीसी में से बीसी में और बीसी में से एससी में और एससी वाले कुछ कैटेगरी हो सकता है एसटी में भी आ जाएँ, इस किस्म के लोग कयास लगा रहे हैं। अभी ये खबर पूरी प्रमाणिक नहीं है, लेकिन अंदाज़ा यही है कि रोहिणी कमीशन की जो रिपोर्ट है उस पर ही ऐसे मौके पर, क्योंकि चुनाव नज़दीक है, ऊपर से लोकसभा की भी तैयारी चल रही है, तो कोई न कोई बखेड़ा तो होगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये जो आजकल रोहिणी का जो कमीशन का जो मुद्दा चला हुआ है, जैसे पहले मंडल था, उसके बाद फिर ये मंदिर वाला मुद्दा आ गया, कमंडल हो गया, तो मंडल और कमंडल अब पुराने पड़ चुके हैं, तो नया मुद्दा हो सकता है ये रोहिणी कमीशन का आ जाए। तो इसमें देखना है किस तरह से क्या आरक्षण होता है। हो सकता है इस आरक्षण के भी टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं। एक तरफ जाति जनगणना है, इसमें यही सरकार कोशिश करेगी कि भाई कहीं न कहीं इसको जल्दबाजी में लागू करेंगे और कोई न कोई फिर कोर्ट में चला जाएगा। कोर्ट में जाने के बाद सरकार अपनी पीठ थपथपाएगी कि हमने ये अति पिछड़ों के लिए ये बनाया था और लागू कर दिया था, लेकिन लोगों ने इसकी अपील कर दी, हमने तो कर ही दिया अपनी तरफ से। इसी तरह कई देखे हैं हमने, जाट आरक्षण का मामला था और थे बहुत से, तो उनमें क्या है, सरकार तो कर देती है एक बार, लेकिन सरकार के ही कुछ आदमी मिली भगत करके कोर्ट में चले जाते हैं और उस मामले को ठंडे बस्ते में डाल देते हैं। तो इसी तरह का ये एक लॉलीपॉप ही कहूँगा मैं इसको, क्योंकि जब तक पूरी तरह लागू नहीं होता इस तरह का आरक्षण है, तो वो फिर लोग बहकाने वाली ही बात है, क्योंकि वो जब तक पूरा लागू नहीं होगा तब तक उसमें हम नहीं कह सकते कि ये निश्चित तौर पर है। तो इसी तरह अब सनातन का बहुत ज़ोर शोर से प्रचार हो रहा है और कई वर्षों बाद मैं तो ये कहूँगा कि कुछ बड़े नेताओं के मुंह से इस तरह के जो अल्फाज निकलते हैं, जीभ काट लेंगे, आंख निकाल देंगे, हाथ कटवा देंगे, ये कर देंगे, इस तरह के जो केंद्रीय नेताओं द्वारा जो ये इस तरह के बयान आ रहे हैं, ये मैं समझता हूँ कि बड़ा खतरनाक मामला है और ये भड़काने वाले बयान हैं लोगों के। अयोध्या मंदिर का भी एक कार्यक्रम होने जा रहा है, क्योंकि बहुत ही जल्दी सरकार भी बड़े सोच समझ कर ये कदम उठा रही है, क्योंकि ज्यों-ज्यों चुनाव नज़दीक आएगा तब तब ये उसी मौके के अनुसार, ताकि वोटों पर भी प्रभाव पड़े और खासकर भारतीय जनता पार्टी को कुछ ऐसे मुद्दे तलाशने हैं जो उनको इस चुनाव में विजयश्री दिलाएं। तो इस किस्म से सरकार की पूरी कोशिश है कि वो अलग अलग मुद्दों के हिसाब से वो चुनाव लेकर में लेकर जाएं। और इस बार अब जिस तरह सनातन का है, कर्नाटक की हार के बाद सरकार में कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि बीजेपी के ही कुछ लोग दबी जुबान में कह रहे हैं कि ये पुराने मुद्दे अब नहीं चलने वाले, कुछ नया करके दिखाओ। काम के तो वोट लोग कम ही देते हैं, क्योंकि काम इस तरह के हुए भी नहीं है कि किसी का पर्सनल रोजगार का मामला है, रोजगार कम लोगों को मिले हैं। और दूसरी जगह जैसे ये अब प्रदेश की है, मुख्यमंत्री जी का दौरा है, और ये जिस तरह खुले दरबार थे देवीलाल जी ने लगाए, फिर सरकार आपके द्वार ओम प्रकाश चौटाला ने लगाए, उसी प्रकार ये अभी मनोहर लाल जी ने भी अपने हरियाणा के अंदर ये शुरू कर रखे हैं। एक किस्म से खुले दरबार है, यहाँ भी जहाँ जहाँ वो जाते हैं जनसंवाद कार्यक्रम में तो वहाँ भी अलग अलग चीज़ें देखने को मिलती हैं। विपक्ष पूरी तरह उनको बुना लेता है, जो भी वो गलत बातें मुँह से निकलती हैं। तो कई चीज़ें हैं और कई नेताओं का तो कहना है कि जनसंवाद नहीं है ये ये जनता का स्वाद लेने की कोशिश है, क्योंकि ये राज्य में मज़े कर रहे हैं और उनके कोई ऐसी बात है तो उनके मजाक उड़ाते हैं। जिस तरह एक मामला आया था अभी पीछे अखबारों में भी आपने पढ़ा होगा, और खासकर सोशल मीडिया पर ये चीज़ें आती हैं। मीडिया की बड़ी शिकायत है लोगों को, क्योंकि गोदी मीडिया नाम रखा हुआ है। आजकल जितने बड़े टीवी चैनल हैं उनका आजकल सरकार के साथ काफ़ी बड़ा गठबंधन बना हुआ है, क्योंकि विपक्ष को कम से कम समय देने की कोशिश करते हैं, ज़्यादातर सरकार का गुणगान करते हैं। तो आम जनमानस में ये एक बात घर कर गई है कि ये जो मीडिया का जो सिस्टम है ये वाकई में गोदी मीडिया है। और जो खास खास पत्रकार हैं, जो पूरी बात अपनी रख सकते हैं, उनको यानी कि हमारी भाषा में बीड़ा बांधने की कोशिश करी जा रही है। तो दोस्तों, पत्रकार का तो काम है सच्चाई को उजागर करना, लेकिन आजकल का जो मीडिया जो दिखा रहा है वो एक तरफा ही अपनी बातें दिखा रहा है और बढ़ा चढ़ा कर ही मामले पेश कर रहा है। अब जी ट्वेंटी का तो चलो भाई, यहाँ तो देश की वो इज्जत का सवाल था, बहुत बढ़िया प्रोग्राम हुआ, इसमें सबको ये सराहना चाहिए। लेकिन जिस तरह से झुग्गी झोपड़ियों को ढका गया और कराया गया, इस तरह से ये दिखा नहीं गया। और वो चाहते भी थे कोई कोई बाहर से कोई आए तो उस पर बुरा असर पड़ता है, लेकिन सच्चाई तो सच्चाई है। अब लोग उसके बारे में भी प्रतिक्रिया कर रहे हैं कि नए ही क्यों ना बना दिए, इतने हज़ारों करोड़ रुपया जो सम्मेलनों पर खर्च होता है, तो इस तरह के रास्ते में आने वाले जो या तो उनको उठा ही दिया जाए झुग्गी झोपड़ियों को, या फिर उनकी जगह कहीं ना कहीं फ्लैट बना कर उनके दिए जाएँ। तो इस तरह से सरकार की स्कीमें हैं, बहुत सी जन कल्याणकारी स्कीमें हैं, उनके भी लाभ दिए जाएँ। और इसी तरह अब चुनाव जीतने का ये दबादब घोषणाएं की जाएंगी, क्योंकि इलेक्शन जल्दी जल्दी नज़दीक आने को है। और इधर तो इस तरह से जब ये चलेगा चुनाव का सिस्टम तो उसमें विपक्षी नेता भी अब भयभीत हैं, क्योंकि शुरू से देख रहे हैं हम काफ़ी दिनों से, जो भी I N D I A कह लो या इंडिया के जितने नेता हैं, ये जो गठबंधन है विपक्ष वाला, इसके जितने भी नेता हैं, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स आदि की रेड दबा दो उन, उन पर लगने लग रही है। तो बहुत से नेताओं को अब वो पहले ही अपने कार्यकर्ताओं को कह देते हैं कि हो सकता है मेरे को अब उठा लिया जाए या मेरे को समय ना मिले क्योंकि मैं मुकदमे मोड़ जाऊंगा, तो इस तरह की बात है। तो वो पहले से ही जागरूक कर रहे हैं अपने कार्यकर्ताओं को कि चुनाव अभी पूरी तरह संभालना है और इसमें पूरा जोर सरकार का ये होगा कि जितने भी घटक दल हैं, यानी कि जो कांग्रेस के साथ जो कुछ दल लगे हुए हैं और जिनका जनाधार है अपने राज्यों में, तो उनका पूरा कोशिश होगी भाजपा की और एनडीए की कि उन दलों को, उनके नेताओं को परेशान करके या तो उनको चुप करा दिया जाए या फिर उनको अपने एनडीए में शामिल करवा दिया जाए। इस किस्म की स्कीमें अभी चल रही हैं, जैसा कि लोगों का मानना है, क्योंकि आजकल आम आदमी भी इन चीज़ों को सोचने लगा है कि भाई ये हो क्या रहा है। अभी चार पांच विधानसभाओं के जो चुनाव होने हैं नज़दीक है, अभी मध्य प्रदेश में है, छत्तीसगढ़ में है, झारखंड में है और राजस्थान में है, चार स्टेट तो ये हैं। तो इनमें खासकर जोर रहेगा क्योंकि ये हिंदी भाषी राज्य ही आते हैं और यहाँ पर भाजपा की अच्छी पकड़ थी। लेकिन अब जो वहाँ से निकल निकल के खबरें आ रही हैं उनमें यही लगता है कि बहुत ही या तो कड़ी टक्कर होगी या फिर कहीं ना कहीं बीजेपी पिछड़ सकती है। तो ये देखने वाली बात होगी। तो इस तरह की बहुत सी बातें जो अभी सामने आएंगी। तो अब यही देखना है कि भाई जो ये स्पेशल जो सेशन बुलाया गया है, इसमें अभी सरकार क्या कुछ करती है और इसमें क्या लेके आती है सरकार, पिटारे में क्या है, ये किसी को पता नहीं है। हालांकि पहले जितने भी सेशन हुए हैं पहले पता लग जाता था, क्योंकि एजेंडा रखा जाता है उसके अंदर, और जिस एजेंडे पर बोलना होता है उसी की विपक्ष भी तैयारी करता है और सरकार के भी जो मंत्री हैं वो तैयारी करके आते हैं। लेकिन सरकार के मंत्रियों को तो शायद पता हो भी सकता है और वो ना भी बताएं किसी को, लेकिन विपक्ष के जिस भी नेता से हम पूछते हैं वो यही कहते हैं कि हमें कोई मालूम नहीं है कि अभी सरकार क्या करने जा रही है। तो अंदाज़ा पत्रकार लगा रहे हैं कि हो सकता है भाई चुनाव का समय है और कहीं ना कहीं आरक्षण वगैरह का ही कोई मसला आएगा या कोई धर्म वगैरह का भी आ सकता है। अयोध्या का भी अभी जश्न मनाएँगे और अब जी ट्वेंटी का जश्न मनाया जा रहा है, ये कई दिन तक लगातार चलेगा क्योंकि मीडिया ने भी अब काम अपना मिल गया है। इसमें कहीं न कहीं बेरोजगारी के मुद्दे और दूसरे महँगाई के मुद्दे हैं, ये गौण हो जाएँगे, तो ये चलेगा अब काफ़ी दिन तक। तो अभी आज इतना ही। अगर Aap Ka Sandesh चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसे सब्सक्राइब कर लें और आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और कोई ना कोई कमेंट ज़रूर दें और किस तरह की आपको खबरें पसंद हैं वो भी हमें बताएँ ताकि हम उसका ध्यान रखें और जल्द ही हम आपको कुछ और नई बातों से रूबरू कराएँगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।
जैसा देश वैसा भेष, देखते रहिए Aap Ka Sandesh हवा सिंह चहल के साथ।